अपने अच्छे कर्मों का फल हो सकता है मिलने में देर लग जाए, मगर आपके बुरे कर्मों का फल अवश्य और शीघ्र ही मिल जाता है। जैसे आप बहुत सारे बादाम खाएं, हो सकता है दिमाग तेज हो ना हो, लेकिन जिससे फूड पॉइजनिंग होती है खाते ही आपको उल्टी दस्त हो जाएगी, यानी बुरी चीज का असर तुरंत होता है। ऐसी ही एक कहानी आपको सुनाता हूं। एक गांव में एक साधु रहते थे जो कि गौतम बुद्ध के भिक्षु थे। भिक्षा मांगकर गुजारा करते थे। वह एक बूढ़ी औरत के घर एक दिन भिक्षा मांगने गए। क्योंकि उस बूढ़ी औरत का स्वभाव बहुत ही चिड़चिड़ा था और साधुओं पर बड़ा चिढ़ती थी, तो रात का बासी खाना उस साधु को दे दिया। साधु ने बड़े अच्छे ढंग से खाया और चले गए। अगले दिन साधु फिर उस औरत के घर गए, क्योंकि वो चाहते थे कि उसके मन में साधुओं के प्रति अच्छे विचार आए। उस बूढ़ी औरत ने, चूंकि उसे गुस्सा तो आता ही था, थोड़ा जहर भी मिला दिया और खाने में दे दिया। उस दिन साधु ने सोचा कि आज मैं किसी और का पेट भरता हूं। तो रास्ते में व्यक्ति आ रहा था, उसे पूछा कि क्या भाई तुम भूखे हो? हाँ, उसने कहा मैं बहुत दूर से आ रहा हूं, मैं थोड़ा भूखा हूं। तो वो खाना उसे दे दिया। चूंकि उस खाने में जहर था और वो व्यक्ति भोजन करते ही मृत्यु को प्राप्त हो गया और वो व्यक्ति उस बूढ़ी औरत का बेटा था। बुरे कर्मों का फल लौटकर खुद पर जरूर आता है और क्रिया की प्रतिक्रिया जरूर होती है। इस कहानी से सीख क्या मिलती है कि अच्छे कर्म हमेशा करिए, बुरे भाव और बुरे कर्म कभी मत करिए। प्रिय साथियों, आज के राशिफल में सबसे पहले हम बात करेंगे गुरु मंत्र की। कर्ज से कैसे मुक्ति पाई जाए, इसका विशेष उपाय। आज के वास्तु सेगमेंट जो छह राशि के बाद होगा, स्ट्रेस को करें छू मंत्र, वास्तु के अनुसार क्या करेंगे, और कार्यक्रम का अंत में होगा आज का एस्ट्रो ज्ञान। लेकिन आइए सबसे पहले बात करते हैं गुरु मंत्र में कर्ज मुक्ति की। कर्ज प्रिय साथियों अभिशाप है। कई बार कर्ज को चुकाने के लिए कर्ज लेना पड़ता है, यहां तक कि ब्याज देने के लिए भी कर्ज लेना पड़ता है। अगर आप ऐसी किसी तकलीफ से गुजर रहे हैं तो मंगलवार के दिन हनुमान जी को जल चढ़ाने के बाद पंचामृत चढ़ाएं और तिल के तेल में हनुमान जी वाला भारी सिंदूर घोलकर <clears throat> तिलक करें। गुड़ और गेहूं के आटे की रोटी और चूरमे का भोग लगाएं। ऐसा करने से हनुमान जी आपका कर्जा नहीं चुकाएंगे, बल्कि हनुमान जी ऐसा आशीर्वाद देंगे कि आप सही निर्णय लेंगे, धन कमाएंगे और फिर कर्ज चुकाएंगे। मेरे प्रिय साथियों, आइए हमेशा की तरह चंद सेकंड आपके लूंगा आज की Kundali और आज के पंचांग में। आज दोपहर दो बजकर बीस मिनट तक नवमी और बाद में दशमी तिथि रहेगी। आज रात को दस बजकर पचास मिनट तक उत्तराषाढ़ा नक्षत्र, फिर श्रवण नक्षत्र रहेगा। ग्रहों से बनने वाले वाशी योग, आनंद आदि योग, सुनफा योग, अतिगंड राजयोग के साथ साथ बुध आदित्य योग और लक्ष्मी नारायण योग भी रहेगा।
अगर आपकी राशि मिथुन, कन्या, धनु और मीन है तो हंस योग और भद्र योग, वहीं मेष, कर्क, तुला और मकर अगर आपकी राशि है तो शश योग का लाभ मिलेगा। आज शनि चंद्रमा का विष दोष रहेगा क्योंकि चंद्रमा मकर राशि में शनि के साथ रहेंगे। आज के दिन अगर आप किसी शुभ या मांगलिक कार्यों के लिए शुभ समय की तलाश में हैं तो वो एक बार मिलेगा। दोपहर सवा बारह से दो बजे तक लाभ और अमृत का चौगड़िया है। कोशिश करिएगा कि दोपहर को तीन से साढ़े चार बजे तक राहु काल के समय शुभ और मांगलिक कार्य न किए जाएं। आइए अब राशिफल की शुरुआत करते हैं मेष राशि से। कई अनसुलझे मामले होते हैं जिन्हें सुलझाने के लिए आज प्रयास जारी रखिए। Interior designing, fashion designing, multimedia, creativity, कुछ ऐसी चीजों में आज आपको इन्वॉल्व होना चाहिए। परेशानियां कम होगी। विरोधी आप पर भारी पड़ सकते हैं, इसलिए आप अपना सुरक्षा चक्र तैयार करिए। कोई मनचाहा काम न बनने से कुछ चिड़चिड़ापन आपके भीतर रहेगा। जॉब पे अपने या फिर इन्वेस्टमेंट में पहले कुछ काम किए हैं जो गलत हो गए हैं, उसका हो सकता है आज आपको खामियाजा भुगतना पड़े। वर्क प्लेस पर वरिष्ठ अधिकारी, मंत्री, बॉस, ऑफिसर आपको कोई समझाए तो उनका सम्मान करिए। महिलाओं को घर के साथ साथ आप प्रोफेशनली भी कुछ काम करने का आज मौका मिल सकता है। आध्यात्मिक खोज की तरफ आज आप आगे बढ़ेंगे। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आज दिल को कोई चोट लगने वाली है, ध्यान दीजिए। बात करते हैं वृषभ राशि की। आमदनी में कैसे वृद्धि हो, खर्चों और कर्जों में कंट्रोल कैसे हो, इस पर ध्यान दीजिए। जो लोग ज्वेलरी का बिजनेस करते हैं, कपड़ों का बिजनेस करते हैं, खाने पाने खाने पीने का बिजनेस करते हैं, धन लाभ के लिए, फेस्टिवल सीजन के लिए अब कुछ नयापन लाना पड़ेगा। आपकी महत्वाकांक्षाएं नई सफलता की ओर बढ़ाएगी। यदि नौकरी की तलाश है तो अपने प्रयास जारी रखें, सफलता जरूर मिलेगी। कुछ परेशानी जरूर आएगी लेकिन निदान मिल जाएगा। हालांकि यह समय धैर्य और संयम रखने का है। जरूरतमंद बुजुर्गों की और बच्चों की सेवा, उनकी मदद करना आज आपको बहुत पुण्य दिलाएगा। आपके हाथों से आज किसी का भला होने वाला है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आसानी से नहीं, आज कड़ी मेहनत और स्मार्ट वर्क से ही लाभ मिलेगा। मिथुन राशि की बात करते हैं। छोटे हो या बड़े, भाई हो या बहन, अपने हो या कजिन, खुशी की खबर जरूर मिलेगी। बिजनेस से रिलेटेड कुछ परेशानियां कम या खत्म भी हो सकती है। आपका आत्मसम्मान और विश्वास बढ़ेगा। ऑटोमोबाइल और कंस्ट्रक्शन, आयरन ओर के बिजनेस में सफलता मिलेगी। धन लाभ होने के भी आसार बन रहे हैं। वर्क प्लेस पर सोचे हुए ज्यादातर काम पूरे आपके सिद्ध योग की वजह से है। <clears throat> नौकरी पेशा लोगों को आज बड़ा फायदा मिल सकता है। सिंगल पर्सन्स विवाह के लिए अच्छा साथी चुन सकते हैं या ढूंढ सकते हैं। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, लंबी बातचीत जैसी बेकार की गतिविधियों में अपना समय बर्बाद न करें। समय बीतने पर वादों को पूरा करना मुश्किल हो जाता है, इसलिए झूठे वादे बिल्कुल भी नहीं करें। कर्क राशि, बिजनेस पर्सन के तरीके सोचिए, प्रोजेक्ट को प्रोफेशनली हैंडल करिए, लाभ मिलेगा। व्यवसाय विस्तार के लिए समय कुछ खास नहीं है। बाधाएं और मुश्किलें लगभग दूर होने वाली है। ऑफिस की एक्टिविटीज के प्रति आप आकर्षित होंगे। आपको कुछ नई जिम्मेदारी भी दी जा सकती है। ज्यादा सोचने बजाय अपने काम पर अधिक ध्यान केंद्रित करें। स्थितियां धीरे धीरे से ही आपके पक्ष में आ जाएगी।
आपका पारिवारिक जीवन शांतिपूर्वक बना रहेगा, लेकिन लव बर्ड्स और लाइफ पार्टनर के बीच तनाव में कुछ कमी आ सकती है। इसके लिए आपको छोटा या बड़ा कोई त्याग करना पड़ेगा। जब दिमाग दिल को देता है दबाव, तभी जिंदगी में उत्पन्न होता है तनाव। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्ले, स्टे पॉजिटिव, सब अच्छा होगा। आइए अब बात करते हैं सिंह राशि की। दादा दादी, ताऊ जी, चाचा जी, काका जी, पैटर्नल से आपको उनके साथ बॉन्डिंग मजबूत करनी है। बड़े बुजुर्गों में से किसी के आदर्श अपनाएं तो बहुत अच्छा रहेगा। शुभ योग के बनने से शेयर बाजार, वायदा बाजार, जमीन जायदाद में धन लाभ और बड़ी डील हो सकती है। व्यावसायिक सहयोगियों के साथ आपकी समझ अच्छी रहेगी। आप में से कुछ प्रोफेशनली लाभ कमा सकते हैं। नौकरी पेशा लोगों को अधिकारियों से मदद मिलेगी। काम की तारीफ भी होगी। कोऑर्डिनेशन अच्छा रखोगे तो खुशहाल दिन व्यतीत होगा। अपने परिवार के सदस्यों की कंपनी का आज आनंद उठाएंगे। अच्छी चीजें खरीदना, एंटरटेनमेंट, अच्छे पकवान, अच्छे लोगों से मेल मुलाकात आपको बहुत खुश कर देगी। जीवन साथी से भावनात्मक रिश्ता और गहरा होगा। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ ट्रैवल और आने वाले दिनों में कुछ स्पेशल करने की प्लानिंग बन सकती है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आपकी परफॉर्मेंस आज शानदार रहेगी। कन्या राशि, बढ़ते खर्च और कर्ज को रोक पाना अब आपके लिए थोड़ा मुश्किल हो रहा है। नई स्ट्रेटेजी बनानी होगी। व्यापारिक गतिविधियों में कुछ मंदी की आशा है। इस समय वर्तमान व्यवसाय पर ही ध्यान देने की जरूरत है। नौकरी में किसी भी पेपर पर हस्ताक्षर करने से पहले उसे अच्छी तरह से अवश्य पढ़ लें। संतान की तबीयत खराब होने से आप और आपके जीवन साथी या लाइफ पार्टनर थोड़े परेशान होने वाले हैं। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, कुछ समझ में नहीं आता है तो माँ बाप के चरणों में बैठ जाएं और अपने टीचर, कोच, मेंटोर से सलाह लीजिए। निरंतर लगातार प्रयास करिए, सफलता आपके पास है। अगर सफलता पाने की चाह अपने भीतर रखते हो तो सफल होने के लिए मेहनत की चाह भी अपने भीतर रखो। छह राशि के बाद प्रिय साथियों, आइए वास्तु सेगमेंट में बात करते हैं। अगर आप काफी समय से परेशानी में, स्ट्रेस में रहते हैं और परेशानी को दूर तो करना चाहते होंगे, आज आप एक तांबे के लोटे में पानी लें, उसमें थोड़ा सा लाल चंदन मिला दें, फिर इसको अपने सोने वाले सिरहाने के पास रात को रखे सो जाएं। दूसरे दिन स्नान आदि कार्यों से निवृत्त होकर सबसे पहले उसी पानी को तुलसी के पौधे में डाल दें। ऐसा आपको हफ्ते में चार दिन करना है और लगातार एक महीने तक करना है। आप देखिएगा, आप बहुत प्रैक्टिकल फील करेंगे और धीरे धीरे से स्ट्रेस खत्म हो जाएगा। तुला राशि, मानसिक और शारीरिक रूप से तनाव कैसे कम किया जाए इस पर विचार करिए। अनुभवी लोगों के साथ बेहतरीन समय व्यतीत होगा। आत्मसम्मान और विश्वास बढ़ेगा। ज्यादा दौड़ धूप करने की जरूरत नहीं है, बल्कि स्मार्ट प्ले और स्मार्ट वर्क करने की जरूरत है। उसी से आपको सफलता के बाद खुशी मिलेगी। बिजनेस में आर्थिक स्थिति में सुधार होने की संभावना है। शुभ योग के बनने से इस दिन आपको कोई नया इनकम सोर्स मिल सकता है। नए लोगों से मेल मुलाकात हो सकती है।
किसी के साथ वैर विरोध या गिले शिकवे थे वो दूर हो सकते हैं। नौकरी में सितारों का साथ मिल सकता है। जीवन में कोई बड़ी समस्या तो खड़ी नहीं होगी, लेकिन छोटी समस्या को तुरंत खत्म कर दीजिए, वरना वो कहीं बड़ी ना बन जाए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, जटिल समस्या का समाधान मां बाप के चरणों में है। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। माता जी की अच्छी सेहत के लिए दुर्गा मां से प्रार्थना करें। जो लोग construction, properties, oil and gas, chemical, manufacturing unit, लोहा यानी आयरन ओर के बिजनेस से जुड़े हुए हैं, उन लोगों को बहुत कुछ ध्यान रखना चाहिए। मार्केट में चल रही उथल पुथल और साथ में मंदी और तेजी दोनों ही परेशान करेंगे। जल्दीबाजी में लिए गए निर्णय लॉन्ग टर्म में नुकसान देंगे, ध्यान दीजिए। वर्क प्लेस पर अपने कॉम्पिटिटर्स पर नजर रखिए, लेकिन उन्हीं पर नजर रखोगे तो आप पिछड़ जाओगे। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ धीरज, धैर्य और संयम से आप काम लीजिए। हाथ में अच्छा सा गिफ्ट, चेहरे पर मुस्कुराहट और जुबान में अच्छे शब्द रखिए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, परेशानियों से पार जाना है तो एक बार ठान लो, दुनिया की हर परेशानी आपकी हिम्मत के आगे घुटने टेक देगी। धनु राशि, आत्मसम्मान और विश्वास बढ़ जाएगा। Iron, building material, construction, properties, mining से जुड़े हुए लोग जो जॉब या बिजनेस करें, सकारात्मक सोच से आगे बढ़ेंगे तो समस्याओं से बाहर निकलेंगे। तरक्की के नए अवसर भी मिलेंगे। लीगली अपने आप को मजबूत बनाइए, वरना किसी पचड़े में फंस जाएंगे। फाइनेंशियल लाभ के संकेत तो है, लेकिन खर्चों और कर्जों को रोक पाना मुश्किल है। वर्क प्लेस पर प्रोफेशनल तरीके से सोचिए, इमोशंस को ऑफिस के बाहर रखिए। बॉस, सीनियर कोलीग के साथ एक कम्युनिकेशन शानदार रखिए, दिन अच्छा गुजरेगा। वरिष्ठ अधिकारी, मंत्री, बॉस, ऑफिसर, परिवार के बड़े बुजुर्गों के साथ सौहार्दपूर्ण आप पेश आए, वरना आपकी गलती उनके दिल और आत्मा को चोट पहुंचाएगी। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, पहले किए गए प्रयास का अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आज जो करोगे उसका अगले आने वाले टाइम में रिजल्ट मिलेगा, ध्यान दीजिए। मकर राशि, आज आपको एक अच्छा स्टूडेंट बनना है, उसी से आपके जीवन और व्यक्तित्व में निखार आएगा। Cosmetic, gift item, handicraft, food and beverages, hotel, restaurant, IT professional लोगों के लिए आज तरक्की का दिन है। अनफा और जो सिद्ध योग बन रहा है उससे जॉब में और बिजनेस में नए क्लाइंट मिल सकते हैं। बड़ा ऑर्डर और टेंडर के लिए काम किया जा सकता है। फाइनेंस से संबंधित एक्टिविटीज में आज आपको खुद इन्वॉल्व रहना चाहिए। किसी पर भी भरोसा मत करिए। नौकरी पेशा लोगों को आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे। कामकाज में आ रही रुकावटें इस दिन लगभग दूर हो जाएगी। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ, परिवार के लोगों के साथ आज आप शॉपिंग, मौज मस्ती या किसी एंटरटेनमेंट का, किसी समारोह का हिस्सा बनेंगे। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, ध्यान आपका भटक रहा है और सेहत भी थोड़ी कमजोर है, ध्यान दीजिए। खान पान में जरूर ध्यान दीजिए। कुंभ राशि, पैतृक संपत्ति हो या स्व उपार्जित संपत्ति हो, इसके मामले सुलझाइए। जो लोग cake, pastry, food and beverages, hotel, restaurant, IT professional, communication का काम करते हैं, उन लोगों की जॉब और बिजनेस में जटिलताओं से जूझते हुए बाहर निकल के सफलता का स्वाद चखने का दिन है। पैसों की आमदनी तो ठीक है, लेकिन खर्चों को रोक पाना मुश्किल है। नौकरी में काम बनेंगे आप अगर जल्दी ऑफिस रवाना होंगे। ऑफिस में अधिकारियों से मनभेद और मतभेद दूर करिए।
वो आपकी अब पीठ पीछे भी तारीफ करने लगे हैं। रिश्तों के मामले में संभल कर बोलना होगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, बेहतर प्रयास आप करते नहीं हैं, लेकिन बेहतर परिणाम की आशा जरूर रखते हैं। हमेशा याद रखो कि प्रयास और संघर्ष सफलता के पहले है, यहां तक कि डिक्शनरी में भी। आप दिन भर चुस्त और तंदुरुस्त रहें, अच्छी नींद लीजिए तो दिन बहुत शानदार गुजरेगा। मीन राशि, नॉलेज बढ़ने वाला है। ज्ञान, विवेक, एंथुजियाज्म, आईक्यू और ईक्यू लेवल के साथ मेमोरी अच्छी रहेगी। जो लोग डेकोरेशन का, interior designing, fashion designing, multimedia, creativity का बिजनेस करते हैं, ऐसे लोग जो app developer, web developer, social media का काम करते हैं, नए क्लाइंट मिलना, लाभ मिलने की संभावना ज्यादा है। लव पार्टनर, लाइफ पार्टनर और बिजनेस पार्टनर के साथ समझ बढ़ेगी। कुछ सकारात्मक सुनकर, अपना कर आप अपना दिन अच्छा कर लेंगे। वर्क प्लेस पर किसी गलत काम के लिए आपको ललचाया जा सकता है, बचना होगा। पृथ्वी हर आदमी की जरूरत पूरा करने के लिए पर्याप्त है, लेकिन हर आदमी के लालच को पूरा करने के लिए नहीं। आपको अपने हिस्से से ज्यादा काम करना पड़ सकता है। आज किसी की मदद करने का मौका मिले तो चूकिएगा मत। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आपके पास एक सकारात्मक दोस्त है, बस उस पर भरोसा कर लीजिए आज। आइए अब कार्यक्रम का अंत में बात करते हैं आज के एस्ट्रो ज्ञान की। अगर आपकी राशि कन्या, वृश्चिक, धनु, मकर, मीन है तो आपके लिए शुभ दिन है। मेष, वृषभ, कर्क, सिंह राशि वाले लोगों के लिए सामान्य है, परंतु मिथुन, तुला, कुंभ राशि वाले लोगों को थोड़ा संभल कर दिन गुजारने की सलाह दी जाती है। आज आप हनुमान जी के समक्ष कच्ची गाने के तेल का दीपक जलाएं और साथ त्रिकोणी ध्वजा भी चढ़ाएं। आपके काम अवश्य बनेंगे। राशि पर आए हुए संकट के बादल हल हो जाएंगे। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। मुझसे आप पर्सनली मिल भी सकते हैं या टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट द्वारा भी जुड़ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।
इस दीपावली इन सात कल्पों के साथ होगा लक्ष्मी का स्थायी वास। श्वेतार्क गणपति यह सर्व समृद्धि का शाश्वत उपाय है। इनकी पूजा से सुख, सौभाग्य और समृद्धि बढ़ती है। कनकधारा यंत्र से करे लक्ष्मी का स्थायी वास। धन प्राप्ति और धन संचय के लिए पुराणों में वर्णित कनकधारा यंत्र चमत्कारिक रूप से लाभ प्रदान करता है। ऐश्वर्य और समृद्धि का प्रतीक दक्षिणावर्ती शंख। दक्षिणावर्ती शंख को लक्ष्मी जी का भ्राता भी बताया गया है और लक्ष्मी जी का सबसे प्रिय रूप भी माना जाता है। दरिद्रता का नाशक कुर्माकार महालक्ष्मी यंत्र दिव्य व्यापार वृद्धि, ऋण मोचन, संतान लाभ तथा भौतिक उन्नति के लिए कुर्माकार महालक्ष्मी यंत्र सर्वश्रेष्ठ है। मां लक्ष्मी का स्थायित्व एकाक्षी नारियल से विशेष तांत्रिक मंत्रों द्वारा सिद्ध किए हुए अभिमंत्रित एकाक्षी नारियल की पूजा कीजिए एवं समाप्त करें अपनी सभी तंत्र बाधाओं को। लक्ष्मी चरण पादुका सुख समृद्धि के लिए मां लक्ष्मी के स्थायित्व के लिए आज ही अपने घर में स्थापित करें, क्योंकि जहां जहां लक्ष्मी के चरण होंगे वहां सुख समृद्धि अवश्य होगी। लक्ष्मी प्रिय कुबेर कलश व श्रीफल मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने और उनका आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए कुबेर कलश एवं श्रीफल ही एक विशेष लक्ष्मी प्रदायक कल्प है।
For more detail please contact 0291-2799000 243-2625 98290-26625.